नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Market vidyalay में स्वागत है। आज हम बात करेंगे comfort Commotrade limited के बारे में। हाँ दोस्तों, यह एक penny stock है और यह एक छोटी स्मॉल कैप की company है, लेकिन इस company में आगे जाके संभावना भी बन सकता है क्योंकि छोटी company ही आगे जाके बड़ा बनते हैं। दोस्तों, आज हम जिस penny stock के बारे में बात करेंगे, इस वीडियो में शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा जो हर penny stock की वीडियो में मैं आपको बताता हूँ। इस टाइप के penny stock में हमें बहुत ज़्यादा निवेश नहीं करना है। लोग जोश में आके एक लाख, दो लाख, तीन लाख ऐसे penny stock में लगाते हैं, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है। हमें पाँच सौ, एक हज़ार, दो हज़ार, हमें बहुत ही छोटी रकम ऐसे company में लगाना है ताकि कल के दिन यह company कुछ हो भी जाए तो आपको आर्थिक नुकसान ना उठाना पड़े। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हम इसकी बिजनेस की बात करते हैं। यह कमोडिटी की ब्रोकिंग company है। हाँ दोस्तों, यहाँ पर वेरियस काइंड्स ऑफ कमोडिटीज़ में ट्रेडिंग कराती है, जैसे कि gold, silver, bullions, energy, natural gas, metal, food grains और एग्री कमोडिटी। दोस्तों, यह एक बहुत ही छोटी company है, यह एक माइक्रो स्मॉल कैप company है। इस company के बारे में मैं एक चीज़ और यह बताना चाहूँगा कि यह debt free company है। इस company के ऊपर कर्ज ना के बराबर है। अगर हम इसकी मार्केट कैप की बात करें तो इसका मार्केट कैप लगभग साढ़े पाँच करोड़ का है और इसका मौजूदा भाव पाँच रुपये के आसपास चल रहा है। अगर हम इसकी बावन बिक हाई लो की बात करें तो एक रुपये चौदह पैसे का इसका बावन बिक लो है और पाँच रुपये अठहत्तर पैसे का इसका बावन बिक हाई है और इसका फेस वैल्यू दस रुपये का है। हम किसी भी company को अगर परफॉर्मेंस वाइज उसको मेज़र करना है तो हम उसके प्रॉफिट की को नापते हैं। तो चलो इसके प्रॉफिट की बात करते हैं। पिछले चार साल की इसके प्रॉफिट की बात करते हैं। 2017 में इसे तिरासी लाख का प्रॉफिट हुआ था, 2018 में इसे लगभग डेढ़ करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, लेकिन 2019 में इसे 10 लाख का नुकसान हुआ था। फिर उसके अगले साल यानी 2020 में इसे शानदार रिकवर करते हुए लगभग एक करोड़ साठ लाख का प्रॉफिट जनरेट किया। तो यह ईयर वाइज ईयर आप देखेंगे तो यह company लगातार प्रॉफिट में भी है। अगर हम इसकी सेल्स ग्रोथ की बात करें तो पिछले अगर कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ की बात करें तो पिछले पाँच साल में देखिए उनचास परसेंट का सेल्स ग्रोथ है और तीन साल में देखिए इकसठ परसेंट का इसका सेल्स ग्रोथ है। तो सेल्स ग्रोथ वाइज वही अच्छा परफॉर्म कर रही है। Comfort Commotrade के रिजर्व की बात करें तो हम इसकी 2018 में इसके पास पाँच करोड़ के ऊपर का कैश रिजर्व था। फिर अगले साल 2019 में बढ़कर साढ़े पाँच करोड़ का हो गया। फिर देखिए उसके बाद लगातार इसका कैश रिजर्व बढ़ रहा है और 2020 में इसके पास आठ करोड़ के ऊपर का कैश रिजर्व हो गया। फिर अभी का मौजूदा यानी सितंबर क्वार्टर में देखिए तो ज़बरदस्त छलांग लगाते हुए चौदह करोड़ के ऊपर का कैश रिजर्व बनाया है। तो एक बहुत ही पॉजिटिव संकेत है इस company के लिए कि इसका कैश रिजर्व लगातार बढ़ रहा है। अगर हम वहीं इसकी उधारी यानी डेप्ट की बात करें तो इसका डेप्ट देखिए 2018 में जीरो था, 2019 में भी जीरो था, 2020 में 18 लाख का था और 2020 या सितंबर क्वार्टर में ना के बराबर इसके बाद डेप्ट मतलब तो ये लगभग लगभग debt free company. इसका अगर ग्राफ देखेंगे तो इसका कैश रिजर्व बढ़ रहा है और जो डेप्ट है वो जीरो है।
अगर हम इस company की शेयर होल्डर पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर के पास लगभग सैंतालीस परसेंट का स्टेक है और इसमें भी प्रमोटर के एक भी शेयर प्लेस्ड नहीं है, यानी गिरवी नहीं रखे हुए हैं, जो कि बहुत ही पॉजिटिव संकेत है। और पब्लिक के पास यहाँ पर तिरपन परसेंट का स्टेक है। तो मेरा पर्सनल ऑब्जर्वेशन इस company में यह है कि आप अपने इसे पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको फिर से बता रहा हूं दोस्तों, यह penny stock है। penny stock में हमें बहुत ही ज़्यादा निवेश नहीं करना है। मैं आपको हर वीडियो में बताता हूं, हमें 500, 200, 1000, 1500 ऐसा ही निवेश करना है। और मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ बताऊंगा, जब भी आप penny stock को में निवेश करते हैं तो उस company को में भी आपको एनालाइज करना चाहिए कि क्या उस company में पोटेंशियल है, उस company का बिजनेस मॉडल क्या है। अगर आप कोई बताता है तो सीधे आपको निवेश नहीं करना है, वहाँ पे आपको अपना भी दिमाग लगाना है, अपना एनालाइज करने के बाद ही आपको वहाँ पे इन्वेस्ट करना है।